को पता है माइक वाइक छीन लिया गया और किस किस प्रकार से जो अपमान किया गया वो आपके सामने आप तो सैंक्शन है तो मैंने कहा भाई उनकी स्वीकृति लेटर तो दो। तो आज दिन तक नहीं मिला और अभी जब वो पधारे वापस देवराज जयंती को तो मैंने कहा भाई आपने उस दिन कहा था सैंक्शन है तो इसकी स्वीकृति लेटर दे दो तो हम जनता को कहेंगे भाई आपका स्वीकृत हो चुका है और आपकी ये मांग पूरी हो गई।
तब क्या कहा मंत्री जी ने?
तो मंत्री जी ने कहा कि नहीं अभी हम राजस्थान सरकार से प्रस्ताव मंगाएंगे और आप प्रस्ताव भिजवा दो, उसके बाद विचार किया जाएगा, अब थोड़े दिन बाद आचार संहिता लग जाएगी। तो इस प्रकार से गुमराह जनता को नहीं करना चाहिए। अब चार साल से आप देख रहे हो जोधपुर में कभी होर्डिंग लगते हैं, कभी ये बैंड बाजे बजते हैं कि एलिवेटेड आ गई, लेकिन वो एलिवेटेड रोड अभी तक तो काम देखने से पता लगेगा भाई कहाँ जैसे सोलर लाइटें लगी, मुझे नहीं लगी वहाँ कहीं लगी, सी एस आर में कुछ काम हुए, ट्यूबवेलें खुदी, तो वो बताएंगे यहाँ या खुदी तो मैं जाके देखूँ सही कहाँ हुई है कि नहीं, वास्तव में कोई किसी ने कोई कागज़ों में पैसा तो नहीं उठा लिया।
वैसे जेजेएम का भ्रष्टाचार तो मंत्री जी लगातार कह भी रहे हैं।
तो मैं खुद ही कह रहा हूँ, हम कह रहे हैं, सब कह रहे हैं। तो जब जैसे प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना है उसमें थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन होता है, भ्रष्टाचार की गुंजाइश ही नहीं है, तो दिए तले अंधेरा ही है। मंत्री जी खुद का विभाग है, खुद की लोकसभा में भ्रष्टाचार हो रहा है, उसको हम नहीं।
मारवाड़ के कद्दावर बीजेपी नेता और चार बार के विधायक Babu Singh Rathore इन दिनों सुर्खियों में है। वैसे लगातार सुर्खियों में तो रहते हैं। Rajasthan Tak से एक्सक्लूसिव बातचीत करते हुए इनसे बात करते हैं। राठौड़ साहब, चार दिन से कुछ ज़्यादा ही सक्रिय हो।
मैं तो हमेशा ही सक्रिय रहता हूँ। हमारे मोदी जी अगर चौबीस में से अठारह बीस घंटे काम करें तो उनसे प्रेरणा लेकर हम भी काम कर रहे हैं और जनता के बीच में ही रहते हैं हमेशा कि जो भी गरीब जनता हमारी चौखट पर आती है तो उनकी समस्या का समाधान करें।
देखिए, लगातार एक्स पर वायरल हो रहे हैं कि जो अदावत शेखावत और जो राठौड़ की है लगातार, अब कुछ ज़्यादा ही चुनाव, लोकसभा चुनाव है, कुछ ज़्यादा एग्रेसिव हो रही है। कहाँ से शुरुआत, कहाँ से हुई, टसल कहाँ से हुई दोनों के बीच में?
अदावत जैसी कोई बात नहीं, क्योंकि विश्वविद्यालय में हम पच्चीस वर्ष साथ रहे हैं, उनको छात्र संघ अध्यक्ष बनाने में हमारा बड़ा योगदान था और उनके सहयोगी रूप में हमेशा काम किया है। तो अदावत जैसी कोई मांग नहीं है, लेकिन अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग जगह पे जब भी कार्यक्रम हुए हैं, आम जनता की जो मांग होती है, अब हम जनता की आवाज़ और जनता के जनप्रतिनिधि हैं, इसलिए जो जनता की आवाज़ होती है वही अलग-अलग स्टेज पे हम उठाते हैं। चाहे जो भी कार्यक्रम हमारे होते हैं, सामाजिक स्तर पे होते हैं या जयंतियाँ के कार्यक्रम होते हैं या कार्यकर्ताओं के सम्मेलन होते हैं, तो जो मांग होती है वो हमेशा हम मांग करते हैं और मांग करना कोई विरोध नहीं।
जी देखिए, जिस तरीके से जो शेरगढ़ में विकास कार्य होने चाहिए थे, एज ए सांसद कितने कार्य हुए और कितने बाकी रह गए?
देखो, पहले आदरणीय जसवंत सिंह जी जसोल साहब जब वित्त मंत्री थे तब वो हमारे शेरगढ़ पधारे थे, साथ में रेलवे मंत्री नीतीश कुमार जी थे। तो उस समय मैंने बड़ा कार्यक्रम कराया और वित्त मंत्री जी के सामने मांग रखी कि हमारा शेरगढ़ भी रेल लाइन से जुड़ना चाहिए। तो उसी समय उन्होंने घोषणा कर दी और फड़ौदी से समदड़ी वाया शेरगढ़ बालेसर होते हुए रेल लाइन की सर्वे का आदेश कर दिया, बजट सैंक्शन कर दिया। वो पूरा सर्वे हो गया और प्रोजेक्ट तैयार होकर के केंद्र सरकार में चला गया।
जब 2014 लोकसभा चुनाव हुए तो हमने ये कहा कि हमारी ये मांग है कि ये ऐसी फाइल प्रोजेक्ट तैयार होकर केंद्र में है और आप जब सांसद बन जाएं तो दो तीन बड़े काम आप हमारे करा दें। पहला काम तो रेलवे लाइन का था, उसको प्रोजेक्ट है, उसको आप सैंक्शन करा दीजिए। दूसरा, लंबे अरसे से हमारे यहाँ के लोगों की केंद्रीय विद्यालय खुलाने की मांग थी कि केंद्रीय विद्यालय खुलना चाहिए, तो उन्होंने ये वादा किया था कि मैं सांसद बनूंगा तो केंद्रीय विद्यालय खुलाऊंगा। फिर आदरणीय राजनाथ सिंह जी 2008 के चुनाव में और 2013 के चुनाव में भी पधारे मेरी मेरी चुनाव, तो मैंने उनसे मांग करी कि आपकी केंद्र में सरकार बने तो हमारा केंद्रीय विद्यालय। तो 2014 के चुनाव में राजनाथ सिंह जी घोषणा करके गए थे कि हम हमारी सरकार आएगी तो आपको केंद्रीय विद्यालय मिलेगा। अब जब राजनाथ सिंह साहब अभी पधारे थे बालेसर में, तो मैं पाँच मिनट यही मांग करने के लिए खड़ा हुआ। जनता की उस दिन मांग थी, सारे एक्स मैन आए थे, क्योंकि वन रैंक वन पेंशन में कुछ विसंगतियाँ दूर करने के लिए सारे फौजी आ गए, केंद्रीय विद्यालय में सारे जो गौरव सेनानी वो आ गए। उन्होंने कहा राजनाथ सिंह साहब के सामने मंच से आप हमारी मांग उठाना। तो वो मांग मैं करने उठा तो आपको पता है माइक वाइक छीन लिया गया और किस किस प्रकार से जो अपमान किया गया वो आपके सामने आप सबने देखा। तो वहाँ पर जब मैंने केंद्रीय विद्यालय की मांग उठाई तो आदरणीय मंत्री महोदय ने राजनाथ सिंह जी को कहा कि इनका केंद्रीय विद्यालय स्वीकृत है। तो उन्होंने कहा कि भी आपके मंत्री जी कह रहे हैं कि ऑलरेडी सैंक्शन है भाषण में कहा, तो सैंक्शन है तो मैंने कहा भाई उनकी स्वीकृति लेटर तो दो, तो आज दिन तक नहीं मिला। और अभी जब वो पधारे वापस देवराज जयंती को, तो मैंने कहा भाई आपने उस दिन कहा था सैंक्शन है तो इसकी स्वीकृति लेटर दे दो तो हम जनता को कहेंगे भाई आपका स्वीकृत हो चुका है और आपकी ये मांग पूरी हो गई।
तब क्या कहा मंत्री जी ने?
तो मंत्री जी ने कहा कि नहीं, अभी हम राजस्थान सरकार से प्रस्ताव मंगाएंगे और आप प्रस्ताव भिजवा दो, उसके बाद विचार किया जाएगा, अब थोड़े दिन बाद आचार संहिता लग जाएगी। तो इस प्रकार से गुमराह जनता को नहीं करना चाहिए, क्योंकि हम जनता के जनप्रतिनिधि हैं।
एक आपका वो एक आपका वो डायलॉग वायरल हो रहा है कि मीठा मीठा बोलते हैं, काम नहीं करते हैं।
नहीं, अब जैसे ये ये मांग है हमारी, वैसे ही शेरगढ़ की सबसे बड़ी मांग पानी की और पूरे जोधपुर लोकसभा की पानी की मांग है। तो पानी की समस्या को लेकर के लोगों ने मांग की थी कि जैसे ई आर सी पी बनी वैसे ही डब्ल्यू आर सी पी बननी चाहिए मारवाड़ के लिए। और जोधपुर में जैसे जवाई जवाई बांध है, वो नदी से नदी योजना में जोड़ करके और जवाई नहर आती है, उसे पानी जोधपुर को मिल जाना चाहिए एक। और एक यातायात की जो बहुत बड़ी समस्या हमारे यहाँ ट्रैफिक की समस्या है जोधपुर शहर की, उसमें जनता पीड़ित है, परेशान है और जनता चाहती है कि एलिवेटेड रोड बने। अब चार साल से आप देख रहे हो जोधपुर में कभी होर्डिंग लगते हैं, कभी ये बैंड बाजे बजते हैं कि एलिवेटेड आ गई, लेकिन वो एलिवेटेड रोड अभी तक तो आई नहीं है।
डबल इंजन की सरकार है, चांसेस है।
तो नहीं, जनता चाह रही है कि वो रोड भी बने। ऐसे भी कई और मांगे हैं। एम्स का एम्स का नामांकन भक्त शिरोमणि मीराबाई के नाम से हो, महाराजा उमेश सिंह जी नाम से एयरपोर्ट का नामांकन हो, तो ये भी है।
पर राठौड़ साहब,
ई डब्ल्यू एस में सरलीकरण हो, विसंगतियाँ दूर हो, वन रैंक वन पेंशन में विसंगति है कुछ वो दूर हो, है ना।
जनता तो राठौड़ साहब ये भी चाहती है मोदी तुझसे बैर नहीं, शेखावत तेरी खैर नहीं।
ये तो जनता जनता चाहती है कि नहीं चाहती है ये मेरे मेरे को जानकारी नहीं है, लेकिन हम तो मोदी जी के लिए काम करेंगे। हम चाहते हैं कि मोदी जी ही देश के प्रधानमंत्री बने और मजबूती के साथ प्रचंड बहुमत से लोकसभा क्षेत्र में मोदी जी को बहुमत दें।
राठौड़ साहब, एक इश्यू चल रहा है कि अगला जो जोधपुर का सांसद हो वो स्थानीय हो, ऐसा क्यों?
नहीं, ये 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 देखो, हम तो जो पार्टी का सिंबल लेके आता है वही हमारी अर्जुन वाली आंख होती है और हमेशा एक ही रहता है कि वोट जाए मोदी जी खाते में और कमल के कमल के ऊपर ठप्पा लगे।
एक छोटा सा सवाल, टिकट लेट मिलने में क्या दिक्कत रहेगी?
अब वो हम अनुशासित पार्टी कार्यकर्ता हैं और पार्टी को सर्वे करके गुण गुणा के आधार पर, सर्वे के आधार पर टिकट देना होता है, तो टिकट मिला और जनता ने पच्चीस हज़ार वोटों से कामयाब किया, इसके लिए हम शेरगढ़ के आभारी हैं।
अच्छा, जिस तरीके से वसुंधरा राजे वर्तमान में इतनी सक्रिय नहीं है, क्या लगता है आगे फ्यूचर क्या है वसुंधरा राजे का?
वसुंधरा जी राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं और पार्टी के नेता हैं। अब फ्यूचर के बारे में तो या तो ईश्वर को पता है या पार्टी निर्णय करेगी, ये पार्टी को अलाकमान को करना होता है।
कहीं ना कहीं लगता नहीं है कि वसुंधरा राजे खेमे के आने से आपको नुकसान हुआ है?
नहीं, खेमे वाली बात तो हमारी पार्टी में है ही नहीं।
अच्छा, आज कुछ लोग Gajendra Singh Shekhawat के खिलाफ नारे लगा रहे थे, एक कोई ट्रांसफर हुई उसको लेकर लोगों का आरोप है कि शेखावत क्यों इंटरफेरेंस कर रहे हैं शेरगढ़ के अंदर।
शेरगढ़ में सबसे बड़ा मुद्दा कोई था तो पानी का था और लोगों ने ये कहा कि आप जब चुनाव जीतो तो तीन महीने चार महीने में पानी की समस्या का समाधान हो। हमने भी वादा किया था कि चुनाव जीतते ही, सरकार बनते ही आपके तीन महीने के अंदर अंदर पानी में सुधार लाएंगे। अब जब सुधार करने के लिए हम काम कर रहे हैं, छः सौ कनेक्शन अवैध काटे गए हैं, पानी की व्यवस्थाएं ठीक रूप से चल रही थी, अधिकारी सारे काम कर रहे थे, तो रात और दिन उनको दौड़ा रहा था, मैं ही दौड़ रहा था उनके साथ कि कैसे भी करके स्थिति को सुधारूँ और वहीं रह रहा हूँ। जब से चुनाव शुरू हुए हैं तब से शेरगढ़ में ही रह रहा हूँ, क्योंकि मुझे साथ रहूँगा तभी समस्या का समाधान होगा। ऐसे समय में जब एक्शन वहाँ से हट जाए, दो ई ने वही हट जाए, जैन हट जाए और दूसरे लगाए नहीं, तो हम किससे काम करें? तो इसमें जनता को आक्रोश था और मंत्री से आके मिले कि भाई हमारे अधिकारी आपने हटाए हैं तो किसके कहने से हटाए? मुझे पूछा तो मैंने कहा मैंने मैंने तो लिख के दिया नहीं, हटाए मंत्री जी ने अपने स्तर पर हटाए, किसके कहने से हटाए? तो मंत्री से जाके बात करो। तो वहाँ के लोग आए, मंत्री से बात करी और उन्होंने यही कहा है कि हमारे अधिकारी लगाओ जिससे हमारा पानी की समस्या का समाधान हो।
अच्छा, सांसद कोटे से कितना काम हुआ है शेरगढ़ में?
भाई जो सांसद कोटे से बंटवारा हुआ है वो मेरी सलाह लेके तो हुआ नहीं, उन्होंने अपने विवेक से सांसद कोटा सैंक्शन किया है। तो अब ये सूचियाँ जारी हो रही है, तो अगर आ, वर्क वार काम वार अगर सूची आएगी तो हम उसका भौतिक सत्यापन कर सकते हैं कि कहाँ काम हुआ काम नहीं हुआ। तो काम देखने से पता लगेगा भाई कहाँ, जैसे सोलर लाइटें लगी, मुझे, मुझे नहीं लगी, वहाँ कहीं लगी। सी एस आर में कुछ काम हुए, ट्यूबवेलें खुदी, तो वो बताएंगे यहाँ यहाँ खुदी, तो मैं जाके देखूँ सही कहाँ हुई है कि नहीं हुई। वास्तव में कोई किसी ने कोई कागज़ों में पैसा तो नहीं उठा लिया।
वैसे जेजेएम का भ्रष्टाचार तो मंत्री जी लगातार कह भी रहे हैं।
तो मैं खुद ही कह रहा हूँ, हम कह रहे हैं, सब कह रहे हैं। तो जब जैसे प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना है उसमें थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन होता है, भ्रष्टाचार की गुंजाइश ही नहीं है, तो दिए तले अंधेरा ही है। मंत्री जी खुद का विभाग है, खुद की लोकसभा में भ्रष्टाचार हो रहा है, उसको हम नहीं रोक पा रहे तो कौन रोकेगा?
तो ये स्थितियाँ तो है ही।
ये थे हमारे साथ शेरगढ़ से विधायक Babu Singh Rathore, जिनका कहना था कि मंत्री जी के विभाग में ही भ्रष्टाचार है। देखिए, इन दोनों की अदावत तो वैसे तो जनता को सबको पता है, लेकिन कहीं ना कहीं काम को लेकर Babu Singh Rathore हमेशा आगे रहते हैं और काम को लेकर भी फिर एक बार केंद्रीय जल शक्ति मंत्री Gajendra Singh Shekhawat पर सवाल खड़े किए हैं। अशोक शर्मा, rajasthan Tak, जोधपुर।